जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन कोस्ट गार्ड में निकली एक बहुत बड़ी भर्ती के बारे में। तो दोस्तों, इस भर्ती से रिलेटेड हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं, जैसे कि आपका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा, आपकी हाइट क्या होनी चाहिए, आपका वेट क्या होना चाहिए, आपका चेस्ट क्या होना चाहिए, आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप करने की अंतिम डेट है वो क्या होगी, पूरी की पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी करना। और अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, इस समय हम हैं इंडियन कोस्ट गार्ड की ऑफिशियल रिक्रूटमेंट वेबसाइट पे, जहां पर मैं आपके लिए दिखाने वाला हूं दोस्तों कि यहां पर आप देख सकते हैं जो न्यू इवेंट्स का जो सेक्शन है, यहाँ पर वो भर्ती की डिटेल जो है अपलोड कर दी गई है। दोस्तों, आप सभी को पता है कि मैं कोई भी वैकेंसीज की आपको डिटेल्स देता हूँ तो किसी न किसी बेस पर देता हूँ। कभी भी आपको हमारे चैनल पर फेक नोटिफिकेशंस नहीं मिलेंगी, क्योंकि दोस्तों जब तक ऑफिशियल वेबसाइट पर वो डिटेल जॉब की जो वैकेंसीज हैं पब्लिश नहीं कर दी जाती हैं तब तक मैं वीडियो को नहीं बनाता हूं, चाहे मेरे चैनल पर व्यूज़ आए या नहीं आए, मुझे उससे परवाह नहीं है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे advertisement for assistant commandant man S R D. S R D की फुल फॉर्म होती है दोस्तों special recruitment drive for OBC SC ST फरवरी 2021 बैच। तो इसके लिए दोस्तों हम ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद में यहाँ पर हम आपके लिए जो नोटिफिकेशन है इसको आपके सामने ही मैंने डाउनलोड कर लिया है और इस नोटिफिकेशन को आपको मैं बता देता हूँ। ये देख सकते हैं आप, ज्वाइन इंडियन कोस्ट गार्ड, ठीक है। नीचे की तरफ चलते हैं तो यहाँ पर दोस्तों जो वैकेंसीज निकली हुई हैं ये हैं आपकी असिस्टेंट कमांडेंट जीडी की, मतलब यहाँ पर जनरल ड्यूटी की जो वैकेंसीज निकली हुई हैं दोस्तों। और इन वैकेंसीज के लिए आपको जो अप्लाई करने के लिए डेट दी गई है वो है 1 जुलाई 1996 से 30 जून 2000। तो इसका मतलब अगर आप 1 जुलाई 1996 से 30 जून 2020 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं कि जो भर्ती है वो ऑल इंडिया भर्ती है, मतलब इंडिया के किसी भी स्टेट के आप रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। केवल इस भर्ती में दोस्तों मैन ही अप्लाई कर सकते हैं, मेल कैंडिडेट्स, फीमेल के लिए ये वैकेंसीज नहीं है। उसके बाद में एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो आपके लिए बैचलर डिग्री यानी कि ग्रेजुएशन होना जरूरी है, और अगर आपके पास में ग्रेजुएशन नहीं है तो आपको बीटेक होना जरूरी है। अगर आप बीटेक या फिर ग्रेजुएशन है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों एक शर्त ये होगी कि अगर आपके पास में ग्रेजुएशन होगा तो आपके पास में 60% मार्क्स होना जरूरी है ग्रेजुएशन में, ठीक है।
उसके बाद में दोस्तों हम आपको बता दें कि यहाँ पर एज लिमिट में भी कुछ ना कुछ आपके लिए, आप जैसे को आपको पता है कि एस सी, एस टी और ओ बी सी के लिए एज लिमिट में रिलैक्सेशन दिया जाता है। तो आप देख सकते हैं upper age limit relaxation of five years for S C S T, मतलब एस सी और एस टी के जो कैंडिडेट्स होंगे उनके लिए एज लिमिट में पाँच साल की छूट मिलेगी और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए तीन साल की यहाँ पर सरकार की तरफ से एज में रिलैक्सेशन दिया जा रहा है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों वैकेंसीज की बात करें तो यहाँ पर टोटल 25 वैकेंसी दी गई हैं, जो कि छः ओबीसी की, चौदह एसटी और पाँच एससी के लिए वैकेंसीज होंगी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप एडिशनल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो आप देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी सारी डिटेल्स दी गई है। तो इसके लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर मैं ये नोटिफिकेशन है इसके लिए अपलोड कर दूंगा, आप वहां से जाकर डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। और अगर आपके लिए कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। तो सबसे बड़ी बात दोस्तों आप सभी जो पूछते रहते हैं वो ये है कि हाउ टू अप्लाई, ठीक है, मतलब अप्लाई कैसे करें। तो दोस्तों आपकी जो एप्लीकेशंस हैं ऑनलाइन ली जाएंगी इंडियन कोस्ट गार्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर, और ये एप्लीकेशन जो हैं वो 21 दिसंबर 2020 से 27 दिसंबर 2020 रात को 12 बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो 21 दिसंबर से 27 दिसंबर के बीच आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है तो आपके लिए जाना है दोस्तों W W W dot join Indian coast guard dot government G O V dot in, ठीक है। तो यहाँ पर जाके आपके लिए क्लिक करना है अपॉर्चुनिटीज़ पे, और अपॉर्चुनिटीज़ के बटन पे आप क्लिक करने के बाद में इंस्ट्रक्शंस के लिए अच्छे से आप केयरफुली पढ़ लीजिए, उसके बाद में आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों पूरा प्रोसीजर दिया गया है कि आपके लिए कैसे अप्लाई करना है, तो आप इस प्रोसीजर के लिए पढ़ के इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद मैं आपको बता दूं दोस्तों कि आपको केवल एक ही एप्लीकेशन फिलअप करनी है। यहाँ पर नोट में साफ साफ दिया गया है दोस्तों, filling of multiple applications will result in cancellation of all applications. मतलब अगर आपने एक से ज़्यादा एप्लीकेशन को फिलअप किया तो आपकी जो पूरी की पूरी एप्लीकेशन हैं सबके लिए कैंसिल कर दिया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने आपको बता दिया date of opening online application will be 21 दिसंबर 2020 और क्लोजिंग की डेट होगी आपकी 27 दिसंबर 2020 और एडमिट कार्ड आपके इसी वेबसाइट पर मिल जाएंगे आपके लिए 6 से 10 जनवरी 2021 के बीच में, ठीक है। तो 6 से 10 जनवरी 2021 के बीच में आप अपने एडमिट कार्ड के लिए डाउनलोड जरूर कर लें।
उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर कुछ जो मेन मेन बातें हैं मैं आपके लिए बता देता हूँ। ये नोटिफिकेशन तो बहुत लंबा है, पूरा पढ़ के बताना आपके लिए मुमकिन नहीं है इस छोटी सी वीडियो में। यहाँ पर हाइट, वेट, चेस्ट और मेडिकल क्राइटेरिया की बात आती है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपके लिए बता दूं कि यहाँ पर आपकी जो हाइट ली जाएगी वो मिनिमम 157 सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। वेट आपका हाइट और एज के हिसाब से लिया जाएगा। उसके बाद में आपका चेस्ट भी एज के हिसाब से लिया जाएगा और आपके वेट और चेस्ट और एज के हिसाब से लिया जाएगा, लेकिन आपके लिए मिनिमम फाइव सेंटीमीटर का एक्सपेंशन करना जरूरी होगा। आई साइट आपकी सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए, ठीक है। और एक जो महत्वपूर्ण बात है दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आज तक आपके लिए किसी ने नहीं बताया होगा, वो है आपका टैटू। मैं आपको बता दूं, permanently body tattoos are not permitted on any part of the body. मतलब कुछ लोग कहते हैं कि एल्बो पे अगर आपका टैटू है तो आप फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपको रिजेक्शन नहीं होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं, साफ साफ यहाँ लिखा हुआ है, permanent body tattoos are not permitted on any part of the body. मतलब आपके बॉडी के किसी भी पार्ट पर अगर परमानेंट टैटू है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारी डिटेल्स दी गई है। ये जो नोटिफिकेशन है मैंने आपके सामने डाउनलोड की थी, आप चाहें तो इसको डाउनलोड कर सकते हैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, और आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम चैनल से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों 21 से 27 दिसंबर तक का आपके पास में टाइम है, आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं अगर आप ग्रेजुएशन हैं और आपके ग्रेजुएशन में 60% मार्क्स हैं तो। और अगर आप ग्रेजुएशन नहीं भी हैं तो आप इस भर्ती में फिर भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगी वो होगी आपकी बीटेक। अगर आपने बीटेक किया है और बीटेक में भी आपके 60% मार्क्स लिए जा रहे हैं। और यहाँ पर साफ साफ दोस्तों दिया गया है कि the final selection will be conducted tentatively from end February to mid April 2021। मतलब ये जो भर्ती है दोस्तों वो अप्रैल 2021 तक क्लियर कर दी जाएगी। तो इसके लिए आपको बहुत बड़ा मौका है, आप इस भर्ती में शामिल हों और फॉर्म भरें जल्दी से। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। लेकिन आपको एक बात बता दें, ये वीडियो दोस्तों मैंने अभी यूट्यूब पे देखी थी, मुझे इससे पहले इस भर्ती के बारे में शायद नहीं पता था, क्योंकि अभी मैं थोड़ा सा बिजी चल रहा हूँ, जिसके कारण मैं चैनल पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे पा रहा हूँ, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि उसने बंदे ने जो अपने चैनल पर बता रहा था, उसने बताया था कि जनरल ड्यूटी की वैकेंसीज हैं, मतलब उसने ये नहीं बताया कि असिस्टेंट कमांडेंट की वैकेंसीज हैं। आपके लिए धोखे में रखा गया कि जीडी मतलब जनरल ड्यूटी एक सिपाही की वैकेंसीज हैं, ऐसा नहीं है, ये असिस्टेंट कमांडेंट की वैकेंसीज है, इसके लिए आपको ग्रेजुएशन पास होना अनिवार्य है। तो दोस्तों ऐसे फेक चैनलों से दूर रहें और आप हमारे चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं कि हमने कभी भी फेक नोटिफिकेशन नहीं डाली होगी। जो बात है हम बिल्कुल आपको करेक्ट बताते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी करना। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।